हिंद दोस्तों, तो हम लोग अपने chapter material cost and control को आगे बढ़ाते हुए आज इसमें समझने वाले हैं stock turnover ratio and stock turnover period. ये क्या होता है और इसका क्या यूज़ होता है। इससे पहले मैंने आपको 11 वीडियोस प्रोवाइड कराए हैं जहां पर हिस्ट्री ऑफ cost Accounting के साथ साथ material cost and control से रिलेटेड 10 वीडियो हैं जिनमें टोटल इन्वेंटरी कॉस्ट और EOQ economic order quantity से रिलेटेड कंप्लीट एनालिसिस के साथ में आपको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स मैंने सॉल्व करवाए हुए हैं। एग्जाम में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आता है। तुम्हारी जो यूनिट है सेकंड यूनिट, उसके अंदर material cost and control and labour payment system, ये दो चैप्टर हैं और इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आए, लेकिन 15 नंबर में एक क्वेश्चन तो आ ही जाता है। तो एक पार्ट हमने सेकंड यूनिट का कंप्लीट कर लिया है जो कि है material cost and control. Next होगा हमारा लेबर में इंसेंटिव वेजेस प्लान, वो आगे पढ़ेंगे। अगर ये वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जाकर के उनको देख सकते हैं और अपने साथियों के साथ में उसे साझा भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज से अपना वो टॉपिक जहां हम लोग को देखना है stock tourover ratio. हम लोग लेवल ऑफ स्टॉक देख चुके कि कितना स्टॉक हमारे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, कम से कम कितना होना चाहिए, क्या लेवल होना चाहिए होगा तब डेंजर स्टॉक में चले जाएंगे, क्या लेवल होना चाहिए जब दोबारा आदेश देने का प्रोसेस शुरू कर देना चाहिए, कितना औसतन स्टॉक रखना, एवरेज स्टॉक कितना रखना चाहिए, ये देखा हमने। देखा TIC का निर्धारण करते समय EOQ economic ordered quantity, कहाँ पर हमारी होल्डिंग कॉस्ट और ऑर्डरिंग कॉस्ट सेम रहेगी, वो फ्लक्चुएट ना होने पाएगी। तो हमने स्टॉक का लेवल देख लिया है, हमने परचेज ऑफ स्टॉक देख लिया है। अब हमको बात करनी है इश्यू ऑफ मटेरियल, और इश्यू ऑफ मटेरियल में ये देखा जाता है कि जो मटेरियल मैंने परचेज करके अपने पास होल्ड किया है, मटेरियल परचेजिंग डेट और मटेरियल के यूज डेट, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है। अगर कोई सामग्री ज्यादा दिन तक हमारे पास रखी रहती है, खरीद लेते हैं और हमारे पास रखी रहती है, उसका यूज नहीं कर पाते हैं, प्रोडक्शन में उसका यूज नहीं हो पाता, ज्यादा दिन तक हमारे पास रहती है, तो उस सामग्री पर दो कॉस्ट हमारी लगती है फालतू की। कौन सी? नंबर एक कॉस्ट कौन सी लगती है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, क्योंकि उसको खरीदने में जो कैपिटल लगी है उस पर इंटरेस्ट दिया जा रहा है जबकि उसका यूज नहीं कर पा रहे हैं। जब वो मटेरियल मेरे पास रॉ के रूप में रखा रहेगा, फिनिश गुड्स बन नहीं पाएगा तो सेल नहीं हो पाएगा, सेल नहीं हो पाएगा तो रेवेन्यू नहीं आएगा, जबकि मेरी कॉस्ट उधर लग चुकी है।
दूसरा क्या होता है, उसकी क्वालिटी जो होती है, गुणवत्ता खराब हो जाती है। अब अगर आप जो पुअर क्वालिटी की रॉ मटेरियल है उसका यूज करके अगर किसी वस्तु का उत्पादन करेंगे तो वो कितना बेहतरीन क्वालिटी का होगा, तो फिनिश गुड्स भी आपका खराब हो जाएगा। इस वजह से इस, ये दोनों चीजें ना होने पाए या हो रही हैं तो कितनी हो रही हैं, इसका अनुमान लगाने के लिए दो मेथड हैं हमारे पास। एक है STOCK TURNOVER RATIO, जो ये बताता है कि जो स्टॉक हम लेकर के आते हैं, जो स्टॉक हम लेकर के आते हैं, जो स्टॉक मेरे यहाँ रखा हुआ है उसको यूज होने में वर्ष भर में वो कितनी बार यूज होता है, वर्ष भर में वो कितनी बार यूज होता है। अब दूसरी तरफ क्या देखते हैं, STOCK TURNOVER PERIOD, कितने समय में यूज हो जाता है, दोनों बातें वहां से पता चल जाती हैं। तो देखो, जब हम लोग बात करेंगे यहां पर नंबर एक पर STOCK TURNOVER RATIO, इसका फॉर्मूला होता है cost of goods sold upon average stock. अब अगर मान लो आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ना दिया गया हो तो इसका मतलब होता है opening stock plus purchase minus closing stock. और अगर आपको एवरेज स्टॉक ना दिया गया हो तो एवरेज हमेशा मतलब होता है अगर दो तीन वैल्यू हो तो उन सभी का एवरेज करने के लिए उनकी संख्या से डिवाइड कर दो। तो स्टॉक दो होते हैं, ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक अपॉन टू। अब जो दो वैल्यू करनी है उनका एक क्वेश्चन ही ले लेते हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर भी है और हमारे Telegram channel commerce with Vedshira पर भी आपको ये मिल जाएगा। क्वेश्चन के अंदर इंफॉर्मेशन है, find out inventory turnover ratio and inventory turnover period from the following particulars. Opening stock of raw material ten thousand, closing stock of raw material twenty और परचेज ऑफ रॉ मटेरियल फिफ्टी मुझे नहीं दिया गया है। तो देखो ओपनिंग है मेरा टेन थाउजेंड प्लस परचेज है फिफ्टी माइनस क्लोजिंग है ट्वेंटी, तो पचास और दस साठ माइनस बीस बराबर चालीस हजार रुपए का क्या हो गया, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और दस हजार रुपए का है ओपनिंग स्टॉक प्लस बीस हजार रुपए का है क्लोजिंग स्टॉक डिवाइडेड बाय दो बराबर पंद्रह हजार रुपए का हो गया एवरेज स्टॉक।
अब STOCK TURNOVER RATIO जब कैलकुलेट करोगे तो forty thousand upon fifteen is equal to ये कितना आएगा, पंद्रह दूना तीस, उसके बाद में यहाँ बचेगा दस, हो जाएगा सौ, पंद्रह छक्का नब्बे, सिक्स सेवन टाइम्स। आवर्त के जितने भी अनुपात होते हैं वो सब टाइम्स में आते हैं। टाइम्स का मतलब यहाँ पर 2.67 टाइम्स का मतलब क्या है कि जो स्टोर में मटेरियल है, जो स्टोर में मटेरियल होता है वो वर्ष भर में लगभग लगभग पौने तीन बार, मतलब 2.67 टाइम्स वो कन्वर्ट हो जाता है, प्रोडक्शन में चला जाता है, उसका यूज हो जाता है। ये रेशियो जितना ज्यादा हो, यह रेशियो जितना ज्यादा हो उतना बेहतर होता है किसी भी प्रोडक्शन के, के लिए। जितना ज्यादा हो, अगर 4 टाइम्स हो तो और अच्छा, 5 6 टाइम्स हो तो और अच्छा। 6 टाइम्स से इसका मतलब हर 2 महीने में हमारा रॉ मटेरियल फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो जाता है और नया रॉ मटेरियल का स्टॉक हमारे पास आ जाता है। बात क्लियर है? तो ये रेशियो आपको ये बताता है कि आपके यहाँ जो मटेरियल आपने खरीद के रखा है उसको यूज होने में कितना समय लगता है पूरे वर्ष में। अब ये प-, अगर हमसे फिर पूछ रहा है stock turnover period, stock turnover period का मतलब है आप डेज में वही बात हमको बता दो या मंथ्स में बता दो। तो जब कुछ ना कहेगा तो डेज में कैलकुलेट करेंगे। कैसे? तो अगर हमसे पूछे नंबर 2 पर stock turnover period, stock turnover period का मतलब क्या होता है? Average stock upon cost of good sold sold into 365 अगर डेज में चाहिए और इनटू 12 अगर मंथ्स में चाहिए। तो एवरेज स्टॉक हमारे पास है 15,000 का, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड है 40 इंटू 365। इसको सॉल्व कर लो, देखो कितना आएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे हम लोग तो एक बार करके देख लेते हैं। 15,000 डिवाइडेड बाय 40,000, uh, 40,000 into 365, 136.87 days, 136.87। तो डेज का पॉइंट में होते नहीं है, इस वजह से क्या लिखेंगे इसको 137 डेज। 137 दिन लग जाते हैं जो स्टॉक आपके पास रखा है उसको यूज करने के लिए। आंसर एक बार मैच कर लेते हैं कितना है, 2.6 टाइम्स है हमारा टर्नओवर रेशियो और 130 डेज, 37 डेज है हमारा Stock turnover period. उम्मीद है आपको बहुत ही सरलतापूर्वक ये बात समझ में आ गई होगी। ये रेशियो क्यों यूज किए जाते हैं, इनका क्या यूज होता है किसी भी प्रोडक्शन के करने के लिए, और इसके लिए क्या फॉर्मूले यूज किए जाते हैं। देखो इसके और भी फॉर्मूले यूज हो सकते हैं, बहुत सारे फॉर्मूले फॉर्मूले एक्चुअली होते नहीं, बेसिकली उनको बनाया जाता है। जैसे अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं तो ऐसे ही तो निकालते हैं, तो हम अकाउंट नहीं बना रहे हैं, फॉर्मूला बना रहे ले रहे हैं उसको। चाहे आप सेल्स माइनस ग्रॉस प्रॉफिट कर दो तब भी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगा, है ना। बहुत सारे तरीके हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फटाफट बिना किसी विलंब के मिल जाए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने उन दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर देना जो cost Accounting को अपने सिलेबस में पढ़ रहे हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में और वहां से देखेंगे मटेरियल यूज, मटेरियल इशू करने के मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।